Hello students, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो स्टूडेंट्स, class 12 flamingo बुक की पोएम नंबर 1 है My Mother At Sixty Six. इसके हम extract based question and answers को कवर कर रहे हैं और ये हमारा सेकंड पार्ट है। तो फर्स्ट पार्ट का लिंक आपको इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा, अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। तो एक्सट्रैक्ट है, and looked out at young trees sprinting the merry children spilling out of their homes, but after the airport security check, standing a few yards away, I looked again at her. तो इस स्टेंजा का मतलब है, पोइटेस कहती हैं कि कार के बाहर जब मैंने देखा तो जो यंग ट्रीज थे वो भाग रहे थे और मैरी चिल्ड्रंस जो थे वो घर के बाहर बड़े ही हंसी खुशी अंदाज में उछलते कूदते निकल रहे थे। और एयरपोर्ट्स की चेकिंग के बाद, सिक्योरिटी चेक होने के बाद मैंने कुछ गज की दूरी से अपनी माँ को दोबारा से देखा। तो इस स्टेंजा से जो क्वेश्चन बनता है, तो क्वेश्चन बनता है पहला, what was the state of mind of the poetess, कि पोइटस के माइंड का स्टेट क्या था, वो क्या सोच रही थी। तो आंसर है the poetess flying off to some foreign land, कि पोइटस जो थी वो विदेशी धरती पर जाना चाह रही थी और उसके लिए फ़्लाइट ले रही थी, कोचीन जा रही थी वो। She was worried about the bad health of her mother, और वो अपनी माँ की बुरी हेल्थ से बहुत ही ज़्यादा चिंतित थी। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है स्टूडेंट स्टेंजा से वो है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है what did she see out of the window, कि कार की खिड़की के बाहर उसने क्या देखा। तो आंसर है she saw young and healthy trees running speedily in the opposite direction, कि उसने कार के बाहर जब देखा तो जो बड़े ही हेल्दी और यंग पेड़ थे वो बहुत ही स्पीड के साथ पीछे की साइड ऑपोजिट डायरेक्शन में भाग रहे थे। कार उसकी आगे की साइड जा रही थी और ऐसा लगता था कि पेड़ जैसे पीछे की साइड ऑपोजिट डायरेक्शन में भागते चले जा रहे हैं। She also saw happy children running out of their homes, और उसके साथ साथ उसने बहुत ही हंसते खेलते बच्चों को भी देखा जो कि अपने घर के बाहर उछलते कूदते आ रहे थे। तो एयरपोर्ट जाते समय जो पोइटस थी उन्होंने अपनी कार के बाहर इन दोनों चीज़ों को देखा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the significance of the young trees and merry children, कि यहाँ पर जो यंग ट्रीज़ का और मैरी चिल्ड्रन का जो जिक्र हुआ है वो क्या सिग्निफाई करते हैं, किस चीज़ को सिग्निफिकेंस करते हैं। तो आंसर है both represented healthy life and full of activities and happiness, कि जो दोनों ही चीज़ें हैं young trees and merry children दोनों ही हेल्दी लाइफ को रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पर, और जो कि फुल ऑफ एक्टिविटीज़ हैं और खुशियों से भरे हुए हैं। जो यंग ट्रीज़ होते हैं उन पर भी फल फूल लगते हैं और वो लगातार अपने ब्रांचेस को फैलाते हैं, खुशनुगवार नज़र आते हैं, उसी तरीके से जो बच्चे होते हैं वो भी फुल ऑफ लाइफ एकदम से उनके अंदर देखने को मिलती है, एक्टिव होते हैं और बहुत खुश रहते हैं किसी भी कंडीशन पे। तो यहाँ पर यंग ट्रीज़ और जो मैरी चिल्ड्रन है वो हेल्दी लाइफ को, एक्टिविटीज़ को और हैप्पीनेस को सिग्निफाई करते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है why did she look at her mother again, कि जब वो एयरपोर्ट पहुंची और सिक्योरिटी चेकिंग्स पूरी हो गई तो उसने अपनी माँ को दोबारा फिर से मुड़कर क्यों देखा। और यहाँ किसकी बात हो रही है, यहाँ बात हो रही है पोएटेस कमला दास की। तो आंसर है she looked at her mother again because she thoughts that she might not find her alive on her next visit, कि उसने अपनी माँ को दोबारा से मुड़कर देखा क्योंकि वो ऐसा सोचती थी, उसे ऐसा लगा कि शायद अब वो अपनी माँ को दोबारा जब वो वापस आएंगी अपने नेक्स्ट विजिट में उनको जिंदा नहीं देख पाएंगी, उनकी माँ इस दुनिया को छोड़कर जा चुकी होगी। तो इसी वजह से उसने अपनी माँ की तरफ दोबारा से मुड़कर देखा। Wan pale as a late winter's moon and felt that old familiar ache, my childhood fear. But all I said was, see you soon, Amma. All I did was smile and smile and smile. तो यहाँ पर स्टेंजे का जो मतलब है वो ये है स्टूडेंट्स कि सर्दियों में पीला पड़ा हुआ जो चांद होता है जो सर्दियों में काफ़ी देर से नज़र आता है, और इसी तरीके से उस, उसको देखकर उनके दिल में जो पुराना दर्द था वो दोबारा से फैमिलियर हो गया, उनको एहसास हुआ अपने उसी पुराने दर्द का, जबकि वो चाइल्डहुड में जिस फियर को फेस किया करती थी, एहसास किया करती थी। लेकिन उसने क्या कहा, but all I said was, लेकिन उसने फिर भी अपनी माँ को क्या कहा, सी you soon अम्मा, कि मैं आपसे दोबारा फिर से मिलूंगी अम्मा, और इसके बाद मैं सिर्फ और सिर्फ मुस्कुराने लगी। तो इस स्टेंजा से जो क्वेश्चन बनता है वो क्वेश्चन बनता है who looked wan and pale when, कि यहाँ पर कौन सी चीज़ है जो वन एंड पेल नज़र आती है और कब। तो आंसर है the mother of the poetess looked pale and ill, कि जो पोइटस की माँ है वो बहुत ही ज़्यादा पीली और बहुत ही ज़्यादा बीमार नज़र आती है। The poetess noticed it when she was driving to Cochin airport to a catch the plane. और पोइटस ने ये कब नोटिस किया, जबकि वो ड्राइविंग करके कोचीन एयरपोर्ट पे जा रही थी अपने एयर फ्लाइट्स को लेने के लिए, अपने प्लेन को कैच करने के लिए, तभी उन्होंने ये नोटिस किया कि उनकी जो माँ का चेहरा है वो बहुत ही ज़्यादा पेल है, बहुत ज़्यादा पीला पड़ा हुआ है बीमारी की वजह से। और यहाँ पर जो ये सर्दियों के चांद की भी उपमा दी गई है, जो कि सर्दियों में पीला होता है, धुंधला होता है और काफ़ी देरी से निकलता है। लेकिन यहाँ पर जो उसकी तुलना किससे की गई है, पोइटस की मदर के फेस के साथ की गई है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Bring out and explain the figure of the speech in the second line, कि सेकेंड लाइन में जो फिगर ऑफ स्पीच एक्सप्लेन की गई है उसको बाहर निकालिए। तो आंसर है देयर इज़ अ सिमिली, यहाँ पर उपमा प्रयोग में लाई गई है, comparing the mother's hue to the pale light of the moon in winter. और यहाँ पर किस चीज़ की उपमा दी गई है, किस चीज़ से, तो यहाँ पर जो सर्दियों का चाँद होता है जिस तरीके से वो धुंधला और पीला सा हमें नज़र आता है, क्यों नज़र आता है, कोहरे की वजह से, धुंध की वजह से, तो उसी तरीके से माँ के फेस को कंपेयर किया गया है। उनकी माँ का चेहरा भी पीला और बड़ा ही निर्जीव सा नज़र आता है अपनी बीमारी की वजह से और अपने बुढ़ापे की वजह से। तो यहाँ पर जो सिमिली को यूज़ किया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है what was her childhood fear, कि उनके बचपन का डर क्या था। तो आंसर है the fear frightened since her childhood that her mother will be leave her alone. बचपन में हमेशा पोइटस को ये डर लगा रहता था और वो डर जाती थी ये सोचकर कि उनकी माँ उन्हें छोड़कर चली जाएँगी और वो इसी दर्द में अकेली रह जाएगी। तो ये जो फियर था चाइल्डहुड में उनके सामने हमेशा ही खड़ा रहता था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है how did she console herself and her mother, कि उसने अपने आप को और अपनी माँ को किस तरीके से कंसोल किया, मतलब कि किस तरीके से अपने आप को और अपनी माँ को उन्होंने साहस बंधाया या सांत्वना दी। तो आंसर है she wanted to encourage herself, अब वो अपने आप को एक प्रोत्साहन देना चाहती थी, and her mother by smiling again and again. तो अपने साथ साथ वो अपनी माँ को भी इनकरेज करना चाहती थी, किसके द्वारा, अपनी स्माइलिंग के द्वारा, और इसी वजह से वो लगातार स्माइल करती रही, हंसती रही, that everything will be fine, ये सोच के उन्होंने स्माइल किया कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, there is nothing to fear, कि यहाँ पर डरने की कोई भी बात नहीं है, she will surely meet her again, और वो अपनी माँ से दोबारा फिर से आकर ज़रूर से ज़रूर मिलेंगी। तो इस तरीके से उन्होंने अपने आप को और अपनी माँ को कंसोल किया अपनी स्माइलिंग के द्वारा, लगातार वो मुस्कुराती रही और अपनी माँ को भी हिम्मत देती रही और ख़ुद भी शायद कहीं ना कहीं इसी हिम्मत को वो सोचती रही कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, उनकी माँ के साथ कुछ भी बुरा नहीं होगा। तो स्टूडेंट उम्मीद है ये सभी आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूएबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.